हम अपने चारों ओर विविध प्रकार के सजीवों को पाते हैं, जिन्हें हम आंखों से नहीं देख पाते, ऐसे अति सूक्ष्म कीटाणुओं से लेकर जिनकी बनावट बहुत ही जटिल है, ऐसे हम मानवों तक इन सजीवों की वैविध्यता फैली हुई है। इतनी जटिलता होने के बावजूद ये सभी प्राणी उन सभी क्रियाकलापों को करते हैं जो जीने के लिए आवश्यक होते हैं। अतः अगर हमें अपने आसपास के सजीवों के बारे में जानकारी प्राप्त करना हो तो हमें उन्हें ठीक तरह से संयोजित करना होगा ताकि हम उनके कार्यकलाप, उनकी विशेषताएं और समानताएं के बारे में जान सकें। प्राणियों के वर्गीकरण की पद्धतियां भी अनेक वर्षों से धीरे-धीरे विकसित हुई है और इस सूची के द्वारा हम यह भी देख सकते हैं कि वैज्ञानिकों ने प्राणियों को विभिन्न जगतों में वर्गीकृत किया है। इन वैज्ञानिकों में मुख्य थे स्वीडन के वनस्पति शास्त्रज्ञ कार्ल लीनियस। इन्हें वर्गीकरण विज्ञान के जनक के रूप में माना जाता है। इन्होंने प्राणियों के वर्गीकरण की एक पद्धति का विकास किया जिसे लीनियस की वर्गीकरण पद्धति अर्थात लीनियन टैक्सोनॉमी कहा जाता है। और उन्होंने प्राणियों को नाम देने के लिए दो पदों वाली नाम पद्धति भी विकसित की। आज की तारीख में वैज्ञानिक वर्गीकरण की इस पद्धति के आधार पर संशोधन कर रहे हैं। अब वैज्ञानिक प्राणियों के डीएनए के विश्लेषण की पद्धति पर अधिक जोर दे रहे हैं। हमने प्राणियों की वर्गीकरण की पारंपरिक पद्धति का अध्ययन किया है, जिसमें हमने प्राणियों को मुख्य रूप से दो प्रकार से वर्गीकृत किया, समपृष्ठ रज्जु प्राणी और असमपृष्ठ रज्जु प्राणी। हमने जाना कि विटेकर ने विभिन्न वर्गों के आधार पर और व्यवस्था की भिन्न श्रेणियों के आधार प्राणियों का वर्गीकरण किस प्रकार किया है। इन श्रेणियों को और इन नामों को याद रखना थोड़ा कठिन है, क्यों है ना? चलिए अंग्रेजी में इसके लिए जो आसानी सी तरकीब बताई गई है उसके बारे में आपको बताया जाए। इसके आधार पर आप स्वयं भी इसी प्रकार से नाम याद रख सकते हैं। यहाँ पर हर शब्द के शुरुआती अक्षर से एक मजेदार वाक्य तैयार किया गया है, जैसे के से किंग, पी से फिलिप, सी के लिए क्राइज, ओ से आउट, एफ से फॉर, जी से गुड और एस से स्लीप। इन्हें मिलकर वाक्य बना King Philip cries out for good sleep. बच्चों, आप अपनी सुविधा के लिए यह वाक्य भी याद रख सकते हैं। क्या आप असमपृष्ठ रज्जु के दसों संघों को याद रखने के लिए कोई मजेदार नाम सोच सकते हैं? कोशिश करके तो देखिए। जब हम इन्हें एक मजेदार वाक्य के जरिए से याद रखते हैं तब उन्हें याद रखना और भी आसान हो जाता है।